Hello guys, my YouTube channel medicoadda पर आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे आयुष कोर्सेज की expected cutt off क्या रहेगी, category wise discuss करेंगे। 2019 में कितनी कट ऑफ थी और 2020 में कितनी कट ऑफ जाने की संभावना, आप कितने marks है तो आपको कॉलेज मिलेगा। तो प्लीज़ पूरी video को देखें, ये video आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है। एंड हम नेक्स्ट video में बात करेंगे BAMS की top 10 college की, कौन-कौन सी BAMS की top 10 college है। तो प्लीज़ जो अभी तक जिसने हमारे चैनल को लाइक नहीं किया वो लाइक करे एंड सब्सक्राइब करे और बेल आइकन बटन को दबाकर नोटिफिकेशन ऑन करे ताकि जब भी हमारा नया video आए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं video को।
ओके गाइस, अब देखते हैं अपन BAMS 2019 की cutt off को कि कितनी cutt off गई थी 2019 में और 2020 में क्या cutt off जाने वाली है उसको देखते हैं। ओके, तो जो जनरल category को तो उसको तियालीस हज़ार जिसकी रैंक थी उसको यानी कि कॉलेज अलॉट हो गया था। एंड जिसके मा-, आ, मतलब marks थे 511 जनरल category में, उसको यानी कि मॉपअप राउंड तक उसको यानी कि कॉलेज अलॉट हो गया था। एंड ओबीसी category में बयालीस हज़ार रैंक पर एंड marks थे 512 marks, इस पर उसको यानी कि बी-, ओबीसी category वाले को यानी कि कॉलेज अलॉट हो गया था मॉपअप राउंड यानी कि लास्ट राउंड में। ओके, एससी category की बात करें तो इसकी रैंक थी एक लाख अड़तीस हज़ार तीन सौ बानवे एंड marks थे तीन सौ इक्यानवे, इतने marks थे इसके और इतनी इसकी रैंक थी। ओके, एंड एसटी category की जो रैंक थी वो एक लाख छप्पन हज़ार सात सौ पचासी एंड marks थे तीन सौ चौहत्तर। तो ये लास्ट राउंड है उसकी cutt off बता रहे हैं। तो जो हम cutt off बताते हैं वो मिनिमम बताते हैं, लास्ट की लास्ट कितने marks पर उसको कॉलेज अलॉट हुई थी। तो ये देख लीजिए, ये 2019 में इतनी cutt off गई है। अब 2000 पहले क्या था कि, अ, जो आयुर्वेद जो आयुष कोर्सेस है उनकी cutt off बहुत कम जाती थी, बस ये 2019 से थोड़ी cutt off हाई गई है। अब 2020 में cutt off थोड़ी और हाई जाएगी क्योंकि, अ, जो आयुष कोर्सेस हैं जो इनमें स्कोप इंक्रीज हो रहा है तो इसकी cutt off पर भी उसका थोड़ा इफेक्ट पड़ेगा। आप देख सकते हो 2020 में cutt off इंक्रीज होगी, ओके, क्योंकि 2019 में बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुई थी, पहले बहुत कम जाती थी, बहुत आराम से कोई सा भी गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हो जाता, लेकिन 2019 से cutt off इंक्रीज हुई है तो 2020 में भी cutt off जो है वो इंक्रीज होगी। ओके, तो ये 2019 की BAMS की cutt off गई थी, आप इसको देख लीजिए। ओके, इसके बाद अपन करते हैं होम्योपैथी की।
अब बात करते हैं होम्योपैथी की 2019 की cutt off के बारे में कि होम्योपैथी की 2019 में कितनी cutt off गई थी। तो जनरल category में जिसकी रैंक 70,000 थी उसको यानी कि मॉपअप राउंड तक उसको यानी कि कोई सा भी गवर्नमेंट कॉलेज मिल गया था एंड marks थे उसके 468।
ओबीसी कैटेगरी में जो थे उसके थे अड़सठ हज़ार रैंक थी, अड़सठ हज़ार रैंक थी एंड marks थे चार सौ इकहत्तर। एंड एससी कैटेगरी की बात करें तो उसकी रैंक थी वन लाख मतलब एक लाख तिरसठ हज़ार आठ सौ तिरपन, इतनी उसकी रैंक थी एंड उसके marks थे तीन सौ अड़सठ। एसटी कैटेगरी की बात करें तो एसटी कैटेगरी में एक लाख नब्बे हज़ार पाँच सौ चवालीस उसकी रैंक थी एंड उसके marks थे तीन सौ छियालीस। तो ये हमने जो marks एंड रैंक बताई है लास्ट राउंड की, कि इस पे एस टी कैटेगरी का ये बंदा है, इसके लास्ट मॉप अप राउंड का जो लास्ट कॉलेज जो मतलब बॉर्डर लाइन वो वो marks बता रहे हैं। तो ये मैक्सिमम marks नहीं है, मिनिमम marks है। तो ओके, तो ये होम्योपैथी की 2019 में इतनी cutt off गई थी। इसके बाद में अपन बात करते हैं 2020 में क्या cutt off जाने वाली है, expected cutt off के बारे में हम बात करें। marks ऊपर नीचे हो सकते हैं लेकिन रैंक वही रहेगी, तो रैंक के हिसाब से अपन डिसाइड कर लेंगे कि कितने marks पर आपको कॉलेज मिल जाएगा। आपके रैंक इतनी है तो आपको आराम से कोई सा भी गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। ओके, अब देखते हैं expected
अब बात करते हैं expected cutt off of 2020 की, कि 2020 में बीएमएस एंड बीएचएमएस की expected cutt off क्या रहने वाली है। ओके, तो देखते हैं expected cutt off of 2020। तो इसमें जनरल category category वाले को जिसकी रैंक पैंतालीस हज़ार के आसपास है उसको बीएमएस में आराम से एडमिशन मिल जाएगा। एंड होम्योपैथी अगर उसको लेनी है तो उसको यदि बहत्तर हज़ार से पचहत्तर हज़ार रैंक के आसपास उसकी रैंक है तो उसको होम्योपैथी में आराम से उसको एडमिशन मिल जाएगा। ओके, एंड ओबीसी कैटेगरी वाले की बात करें तो ओबीसी कैटेगरी वाले की रैंक यदि पैंतालीस हज़ार के आसपास है तो उसको भी आराम से बीएमएस में एडमिशन मिल जाएगा। एंड होम्योपैथी में यदि उसकी छिहत्तर हज़ार से सतहत्तर हज़ार रैंक के आसपास यदि उसकी रैंक है तो उसको आराम से यानी कि बीएचएमएस में उसको एडमिशन मिल जाएगा। एंड एससी कैटेगरी की बात करें, एससी कैटेगरी की बात करें तो एससी कैटेगरी में यदि उसको बीएमएस में एडमिशन लेना है तो उसकी रैंक होनी चाहिए एक लाख पैंतालीस हज़ार के आसपास। अगर इतनी रैंक है तो एससी कैटेगरी वाले को आराम से बीएमएस में एडमिशन मिल जाएगा कोई से भी गवर्नमेंट कॉलेज में। एंड लास्ट बात करते हैं एसटी कैटेगरी वाले की। एसटी कैटेगरी में यदि उसको बीएमएस कोर्स में एडमिशन लेना है तो उसकी रैंक होनी चाहिए एक लाख साठ हज़ार के आसपास। एंड उसको होम्योपैथी में यदि उसको लेना है तो उसकी रैंक होनी चाहिए दो लाख के आसपास, तो उसको आराम से बीएचएमएस में एडमिशन मिल जाएगा। तो ये थी expected cut off 2020 Unani Siddha के बारे में बात करते हैं।
expected cut off of
तो इन कोर्सेस में एडमिशन लेने के लिए आपको केवल नीट क्वालिफाई होना पड़ेगा। जो भी स्टूडेंट नीट क्वालिफाई पे इन कोर्सेस में उसको आराम से एडमिशन मिल जाएगा। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो please like and share and जिसने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करे और बेल आइकन बटन को दबाकर नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि जब भी हमारा कोई नया वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो और किसी को यदि आयुर्वेद के बारे में कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन है तो मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा उसके कमेंट का रिप्लाई के लिए और मैं आपकी जितनी हो सकेगा उतनी हेल्प करूंगा। तो जिसको भी BMS, BHMS इसके बारे में कोई भी डाउट है, क्या फ्यूचर स्कोप क्या है, क्या मैं आयुर्वेद ले सकता हूँ, ये क्या मेरे लिए अच्छा है, तो वो मुझे कमेंट कर सकता है। Thank you and good bye. मिलते हैं नेक्स्ट video में।